नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका भारत और england के बीच में खेले गए तीसरे टेस्ट मुकाबले के हाइलाइट्स में। दोस्तों, भारत ने england के खिलाफ राजकोट टेस्ट में 434 रनों से जीत हासिल की है। मुकाबले में भारत ने england को जीत के लिए पाँच सौ सत्तावन रनों का टारगेट दिया था, जिसका पीछे करने उतरी इंग्लिश टीम बेबस नजर आई। england की टीम चौथे दिन यानी कि अठारह फरवरी के आखिरी सत्र में एक सौ बाईस रन पर ही ढेर हो गई। इस जीत के साथ ही रोहित ब्रिगेड पांच मैचों की test series में दो एक से आगे हो गई है। test series का चौथा मुकाबला अब तेईस फरवरी से रांची में खेला जाएगा। वहीं दोस्तों, टेस्ट इतिहास में रनों के लिहाज से भारतीय टीम की यह सबसे बड़ी जीत है। इससे पहले उसकी सबसे बड़ी जीत दिसंबर दो हज़ार इक्कीस में आई थी, तब भारत ने न्यूजीलैंड को वानखेड़े टेस्ट मुकाबले में तीन सौ बहत्तर रनों से हराया था। दूसरी पारी में england के लिए सबसे ज्यादा तैंतीस रन मार्क वुड ने बनाए। भारत की ओर से रविंद्र जडेजा ने सबसे ज्यादा पांच विकेट चटकाए। वहीं कुलदीप यादव को भी दो विकेट हासिल हुए। भारत की सबसे बड़ी जीतों की बात करें तो इनमें यह पहले नंबर पर आ गई है, जिसमें भारत ने चार सौ चौंतीस रन से जीत हासिल की है। इससे पहले दो हज़ार इक्कीस में तीन सौ बहत्तर रनों से जीत हासिल की थी। उससे पहले दो हज़ार पंद्रह में दक्षिण अफ्रीका के खिलाफ तीन सौ सैंतीस रनों से जीत हासिल की थी। उससे पहले इंदौर में दो हज़ार सोलह में तीन सौ इक्कीस रनों से और उससे पहले ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ तीन सौ बीस रन पर जीत हासिल की थी तीन सौ बीस रनों से। यह भारत की पांच टॉप बड़ी जीतें थी। वहीं दोस्तों बात करें मौजूदा मुकाबले की तो दोस्तों चौथे दिन के खेल में भारतीय टीम की शुरुआत शानदार रही। Shubman Gill और कुलदीप यादव ने मिलकर लगभग एक घंटे तक अंग्रेज गेंदबाजों को जमकर परेशान किया। ऐसा लग रहा था कि गिल अपना शतक पूरा कर ही लेंगे, लेकिन कुलदीप यादव के साथ हुई गलतफहमी के चलते हुए रन आउट हो गए। गिल ने एक सौ इक्यावन गेंदों का सामना किया और इक्यानवे रन बनाए, जिसमें नौ चौके और दो छक्के शामिल थे। गिल के आउट होने के बाद यशस्वी जायसवाल क्रीज पर उतरे। जायसवाल तीसरे दिन के खेल में शतक बनाने के बाद रिटायर्ड हट होकर गए थे। हालांकि इसी बीच भारत ने कुलदीप यादव का विकेट भी गंवा दिया, जो रेहान अहमद की गेंद पर जो रूट के हाथों लपके गए थे। इसके बाद यशस्वी जायसवाल और सरफराज खान ने मिलकर भारत को काफी मजबूत स्थिति में पहुंचा दिया। यशस्वी जायसवाल ने ताबड़तोड़ पारी खेली। यशस्वी जायसवाल और सरफराज खान ने मिलकर पांचवें विकेट के लिए नाबाद एक सौ बहत्तर रनों की साझेदारी की। इसी बीच यशस्वी ने अपना दोहरा शतक भी पूरा कर लिया। उन्होंने दो सौ छत्तीस गेंदों पर नाबाद दो सौ चौदह रन बनाए। यशस्वी ने अपनी पारी में चौदह चौके और बारह छक्के लगाए। वहीं Shubman Gill ने इक्यानवे और सरफराज खान ने नाबाद अड़सठ रन की अपनी पारी खेली। दोस्तों भारत ने इस match में इतिहास भी रच दिया है। अश्विन पाँच सौ विकेट लेने वाले भारत के दूसरे गेंदबाज बन गए हैं इसी match की बदौलत। वहीं दोस्तों भारत की यह टेस्ट इतिहास की अब तक की सबसे बड़ी जीत भी। अब अगला मुकाबला तेईस फरवरी से रांची में खेला जाएगा। तो दोस्तों यह थी अभी तक की अपडेट। अगर वीडियो आपको पसंद आई तो वीडियो को ज्यादा से ज्यादा लाइक और शेयर करें। धन्यवाद। वंदे मातरम। जय हिंद, जय भारत।